Facebook पर वीडियो को वायरल करने के आज मैं ऐसे तीन सेकंड बताऊंगा जिन सेक्रेट का आप यूज करके हर वीडियो को वायरल कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहेगा। वीडियो अगर थोड़ा भी स्किप कर देंगे तो भाई आपकी समझ में नहीं आएगा वीडियो क्यों नहीं आपका वायरल हो रहा है, ऐसा कौन सा ट्रिक आप नहीं लगा पा रहे हैं जो सब लोग लगा देते हैं, मिलियंस में भर भर के उनके वीडियोस पे व्यू आते हैं। तो आज मैं वही तरीका आपको बताने वाला हूं, जिस तरीके को मैं यूज करता हूं उस तरीके को आपको बताऊंगा एवं मिलियंस में व्यू आएगा। ठीक है, अगर मिलियंस में नहीं आएगा तो लाखों में तो कहीं जाने का ही नहीं, अगर आपके वीडियो में दम है। दोस्तों वीडियो तीन ही तरीके से वायरल हो सकता है, वो कौन कौन से हैं सारे सीक्रेट आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले नंबर एक पे हम बात कर लेते हैं दोस्तों, वीडियो को वायरल करें तो कैसे करें। ठीक है, नंबर एक पे होगा वीडियो को वायरल करें तो कैसे करें, और नंबर दो आपके पास प्रॉब्लम रहती कि भाई हमारे पास फॉलोअर ही नहीं बढ़ रहे। भाई अगर तुम्हारा वीडियो वायरल नहीं होगा तो फॉलोअर कैसे बढ़ेंगे, तो फॉलोअर नहीं बढ़ेंगे। अब हम बात कर लेते हैं, हम गलती करते हैं तो कहां पर करते हैं। ये हमारा फेसबुक अकाउंट है, इसको हम एक बार ओपन कर लेते हैं। अब यहां पर कोई भी वीडियो तो आप अपलोड करते हैं, आपकी प्रोफाइल हो चाहे आपका page हो, लेकिन वीडियो को अपलोड करने का तरीका आप लोगों को पता नहीं होता है, इसलिए जो है आपका फेसबुक रिकमेंड नहीं करता आपके वीडियो को, और ना ही आपका वीडियो और ना ही आपका वीडियो सजेस्ट में जाता है, तो इसलिए आपका वीडियो वायरल नहीं होता है। अब नंबर एक पे बात कर लेते हैं, वीडियो को हम पोस्ट करने का अगर सही तरीका जान जाए ना तो वीडियो हमारा वायरल हो सकता है, लेकिन आप वीडियो को पोस्ट करने का सही तरीका शायद नहीं जानते हैं, एवं एक सेटिंग ऐसी है जो सेटिंग बंद हो जाती है तो आपका वीडियो कभी भी वायरल नहीं होता है। उस सेटिंग को आपको वीडियो के बीच में कहीं ना कहीं बता देंगे, लेकिन उसके पहले आपको हम बता देते हैं कि वीडियो को पोस्ट करने का सही तरीका क्या होता है या रील्स को पोस्ट करने का सही तरीका क्या होता है। अगर सही तरीका आपने जान लिया तो वीडियो को वायरल करने से किसी का बाप भी नहीं रोक सकता है। ठीक है, तो आपको करना क्या है, यहां पर देख सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ओपन करना है क्रोम ब्राउजर। यहां पर आपको दिख रहा होगा क्रोम ब्राउजर। तो क्रोम ब्राउजर तो हर किसी फोन के अंदर इनबिल्ट एप्लीकेशन होता है। फिर उसके बाद में यहां पर आपको जाना है सर्च बार में। ठीक है, तो सर्च बार में जाने के बाद में आपको सर्च क्या करना है, अब यहां से आपको मेटा बिजनेस सुइट पे क्लिक कर देना है। ठीक है, यहां पर क्या कर देना है, यानी कि जो मेटा बिजनेस सुइट है यहां पर इसको क्या कर देना है, हमको सर्च करना है। सर्च करने के बाद में सबसे ऊपर आपको एक वेबसाइट दिखाई दे जाएगी, अच्छी तरीके से ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर क्या कर लेना, आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर हमारे पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। अब क्या करना है, अब आपको यहां पर थ्री बिंदी दिखाई दे रही है, यहां पर क्लिक कर लेना राइट हैंड कॉर्नर में। अब क्या है, डेस्कटॉप साइट पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। डेस्कटॉप साइट पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई दे जाएगा। यहां पर देखिएगा, अब थोड़ा अगर जूम करेंगे यहां पर गेट स्टार्ट का ऑप्शन आ जाएगा। गेट स्टार्ट का जैसे ऑप्शन आएगा यहां पर देख सकते हैं हमारी प्रोफाइल जो है ओपन हो चुकी है और यहां पर हमारे वीडियोस भी डले हुए हैं। अब यहां पर कुछ इस तरीके से आपकी प्रोफाइल जो है दिखाई दे जाएगी। यहां पर देख सकते हैं, यहां पर दोस्तों ये मेरा ऑफिशियल page है, तो ऑफिशियल page हमारा क्या है, ओपन हुआ है यहां पर। अब यहां से हम वीडियो को पोस्ट कैसे करते हैं, ठीक है, सबसे अच्छा तरीका आज हम आपको बताएंगे, ठीक है। तो यहां पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, एक तो क्रिएट पोस्ट का, और एक है क्रिएट रील का, और एक है क्रिएट स्टोरी का। अब यहां पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है क्रिएट पोस्ट का, ठीक है, यहां पर देख सकते हैं, यहां पर और भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, तो आप वहां से भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपको क्या करना है, क्रिएट ए पोस्ट पे क्लिक कर देना। यहां जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई दे जाएगा। अच्छी तरीके से ध्यान दीजिएगा। अब यहां पर क्या करना है दोस्तों, यहां पर एक ऑप्शन आता है ऐड फोटो और ऐड वीडियो, फिर उसके बाद में आता है यूज टेम्पलेट। अब कहां क्लिक करना है, अब यहां पर आपको क्लिक करना है ऐड वीडियो पे, ठीक है। आप वीडियो डाल रहे हैं तो ऐड वीडियो पे क्लिक करके यहां पर अपलोड फ्रॉम डेस्कटॉप, यहां से आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहां पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहां पर बहुत सारे वीडियोस शो हो जाएंगे और उन वीडियोस में से आप किसी भी वीडियो को ले सकते हो। यहां पर देख सकते हैं बाय the way हमारा ए वाला वीडियो है, तो इस वाले वीडियो को हम क्या करेंगे, सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और हमारा वीडियो जो है राइट हैंड कॉर्नर में बन के आ जाएगा। अब हमको करना क्या है, यहां पर अच्छे से ध्यान दीजिएगा, यहीं पर ध्यान देने की जरूरत है दोस्तों। यहां पर जैसे ही वीडियो आ जाएगा तो यहां पर देख सकते हैं आप लोग नीचे पर क्या है, एक नेक्स्ट का बटन दिखाई दे जाएगा। अब हमारा दोस्तों नेट थोड़ा स्लो है इसलिए ये ऑप्शन क्या है नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये ऑप्शन नहीं आ रहा है। फिर उसके बाद में आपको करना क्या है, जो चीजें मैं बता दे रहा हूं आप एक बार सीख लीजिएगा, ठीक है। यहां पर आपको एक टाइटल डाल लेना है, बढ़िया से एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा और यहां पर एक थंबनेल भी सजेस्ट करेगा, ठीक है। यहां पर पांच थंबनेल जो है सजेस्ट करेगा, ठीक है। यहां पर आप ओपन करेंगे, यहां पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहां से, ठीक है। यहां पर एक और ऑप्शन हो जाएगा तो आपको थंबनेल सजेस्ट करेगा और यहां पर टैग भी लगाने का ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, तो वहां से आप टैग भी लगा सकते हैं, ठीक है। आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं। फिर उसके बाद में यहां पर नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा और नेक्स्ट करके पब्लिक कर देंगे और चाहे तो यहां से टाइम शेड्यूलिंग भी कर सकते हैं। और उसके बाद में क्या कर देना, आपको पोस्ट कर देना है। इस तरीके से आप पोस्ट कर सकते हैं, या आपकी कोई रील्स हो तो आप रील्स को थोड़ा बैक करते हैं, यहां पर दिखाते हैं आपको रील्स को कैसे पोस्ट करते हैं, ठीक है। यहां पर थोड़ा और एक बार हम बैक हो जाते हैं। यहां पर देखिएगा क्रिएट ए रील, ठीक है, यहां पर क्या कर देंगे, क्रिएट ए रील पे क्लिक करेंगे। जैसे क्रिएट ए रील पे क्लिक करेंगे, यहां से हम क्या कर देंगे, रील को ले लेंगे, ऐड वीडियोस, और यहां पर हम क्या कर देंगे, रील को यहां से हम ले लेंगे। बाय the way ये हमारी रील है, इसको क्या कर देंगे हम ले लेंगे। जैसे हम रील को लेंगे तो यहां पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई दे जाएगा। यहां पर अच्छे से देखिएगा, ठीक है, यहां पर फिर उसके बाद में यहां पर दोस्तों तीन थंबनेल जो है सजेस्ट कर रहा है, यहां पर देखिएगा अच्छे से, यहां पर इस तरीके से आपको हर वीडियो में थंबनेल सजेस्ट किया जाता है, तो आप लगा सकते हैं। थंबनेल क्या होता है, जो सबसे ऊपर दिखता है वही थंबनेल होता है। यानी किसी वीडियोस को आप क्लिक करते हैं तो सबसे ऊपर देखते हैं कि कौन सा वीडियो चमकता हुआ दिखाई दे रहा है, सजेस्ट करता है, उसी पे आप क्लिक करते हैं तो यहां पर थंबनेल आपको बढ़िया से लगा लेना है। और यहां से आपको क्या कर देना है, रील्स का जो है डिस्क्रिप्शन अच्छे से भर लेना, हैशटैग और अच्छे से लगा देना है, ठीक है। और ये सब काम करने के बाद में आपको क्या कर देना है, नेक्स्ट पे करके आपको पब्लिक कर देना है। इस तरीके से अगर करते हैं तो आपका वीडियो वायरल हो सकता है। वायरल होने के बहुत सारे चांसेस रहते हैं और थंबनेल बहुत ही जरूरी है। अगर आप खुद का थंबनेल क्रिएट करना चाहते हैं, मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखा अपने चैनल पे, तो वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, ताकि हमारे वीडियोस का आने वाला हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।